Hello friends, welcome back to my channel. आज हम कर रहे हैं क्लास टू का ईवीएस का chapter number six, plantsareuseful, यानी कि पौधे जो होते हैं हमारे वो बहुत उपयोगी होते हैं, यूजफुल होते हैं। ठीक है, ये सेमेस्टर टू का चैप्टर है और यानी कि हाफ ईयरली जब एग्जाम्स हमारे हो जाते हैं उसके बाद में जो सेकंड बुक लगती है उसका ये हमारा चैप्टर है। अगर आपके पास में कोई और बुक है तो किसी और नंबर पे चैप्टर हो सकता है। सो ये देखिए हमारे जो ईवीएस की जो बुक है इसमें क्या होता है, हर एक चैप्टर से पहले एक छोटी सी स्टोरी बताई जाती है। स्टार्ट करें। Shaina, Shaina don't waste paper, paper बर्बाद मत करो। वेस्ट मतलब होता है बर्बाद करना किसी भी चीज़ को, ठीक है। We get paper from trees, हमें जो पेपर होते हैं वो किससे मिलते हैं, हमें ट्रीज से मिलते हैं, यानी कि पेड़ों से मिलते हैं। Trees are very useful and precious, जो ट्रीज होते हैं वो बहुत उपयोगी होते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा हमारे लिए अनमोल होते हैं। It takes only an hour, it takes यानी कि सिर्फ लगता है, ओनली एन आवर एक घंटा, टू कट अ ट्री, एक पेड़ को काटने में सिर्फ एक घंटा लगता है। But many years for it to grow, और इसे उगने में, इसको बढ़ने में बहुत सारे साल लगते हैं। तो क्या होता है, अगर हम एक पेड़ को काटते हैं तो क्या होता है कि सिर्फ एक घंटे के अंदर एक पेड़ कट जाता है, बट उसको बड़ा होने में, उसको ग्रो होने में क्या होता है, बहुत सारे साल लगते हैं, है ना। तो चैप्टर को ध्यान से पढ़ें, अब स्टार्ट करते हैं। Plants are our green friends. Okay, plants क्या होते हैं, प्लांट्स हमारे ग्रीन फ्रेंड्स होते हैं, यानी कि हमारे हरे दोस्त होते हैं, ठीक है। बिकॉज क्योंकि they are very useful for us, क्योंकि वो हमारे लिए बहुत उपयोगी होते हैं। यूजफुल टू अस यानी कि वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होते हैं। कैसे होते हैं उपयोगी? दे गिव अस फूड, वो हमें क्या देते हैं, फूड देते हैं। फूड मीन्स क्या होता है, फूड मीन्स होता है भोजन। जो भी हम खाना खाते हैं ना, वो सब हमें कहाँ से मिलता है, प्लांट से। मेडिसिन्स देते हैं वो हमें। मेडिसिन मीन्स क्या होता है, दवाइयाँ, जो भी हम डॉक्टर से लेने जाते हैं तो वो किससे बनती हैं, वो भी हमारे प्लांट से ही बनती हैं। क्लोथ्स, जो भी हम कपड़े पहनते हैं वो हमें प्लांट से मिलते हैं। वुड, लकड़ी हमें प्लांट से मिलती है। ऑयल, ऑयल मीन्स तेल हमें प्लांट से मिलता है। पेपर जिस पे आप लिखते हैं या जिस वाली बुक को हम पढ़ रहे हैं वो भी हमें कहाँ से मिलती है, प्लांट से ही मिलती है, ठीक है। एंड मैनी अदर थिंग्स, और बहुत सारी चीज़ें, थिंग्स मीन्स क्या होता है, चीज़ें जो हमें प्लांट से मिलती हैं। They also make our surrounding beautiful, और वो क्या करते हैं साथ ही साथ, वो हमारी सराउंडिंग जो होती है ना, सराउंडिंग मीन्स क्या होता है कि हमारा आसपास का जो एरिया होता है, हम जिस भी चीज़ों को देख रहे होते हैं अपने घर के आसपास ना, तो जो हमारी सराउंडिंग होती है उसको बहुत सुंदर बनाता है, ब्यूटीफुल बनाता है, राइट। अब देखिए आगे क्या है, plants give us food, plants जो होते हैं वो हमें फूड भी देते हैं। अब फूड कैसे देते हैं, ठीक है, ध्यान से देखते हैं। Plants store food in different parts, plants जो होते हैं वो फूड को स्टोर करते हैं, यानी कि अपने पास में रखते हैं। डिफरेंट पार्ट्स, अपने भिन्न भिन्न यानी कि अपने अलग अलग हिस्से में वो फूड को रखते हैं। We eat these पार्ट्स एज फूड, और हम जो उसके पार्ट्स होते हैं उनको एक फूड की तरह खाते हैं, फूड के जैसे खाते हैं, राइट। जैसे कि रेडिश एंड कैरेट जो होती है वो क्या होती है, रूट्स होती हैं। वो रूट्स क्या होती हैं, जो ज़मीन के अंदर रहती है ना सब्जियां, उनको हम रूट्स बोलते हैं, ठीक है। सो हम रेडिश को खाते हैं क्योंकि ये रूट्स के अंदर रहती है, और कैरेट को भी खाते हैं, तो ये भी हमारा फूड है पर ये रूट है, ठीक है। जैसे शुगर कैन हो गया एंड जिंजर हो गया, ये हमारी स्टेम होती है। स्टेम मतलब क्या होता है, टहनी एक तरीके से, राइट। एंड हो गया कैबेज हो गया, स्पिनच हो गया, ये क्या होते हैं, लीव्स। ऐसे ही कैबेज और स्पिनच की तरह और भी क्या होती है, कोरिएंडर हो गया, जिसकी हम चटनी बनाते हैं, मम्मी बनाती है ना ग्रीन ग्रीन चटनी, तो वो कोरिएंडर की बनाती हैं। मिंट लीव्स आती हैं ना, पुदीने की पत्तियाँ, उनकी बनाते हैं, राइट। अब देखिए पियर एंड एप्पल, ये हमारे क्या होते हैं, फ्रूट्स होते हैं। ये भी हमें कहाँ से मिलते हैं, प्लांट से, राइट। नेक्स्ट हो गया पीस एंड मेज, ये भी हमें कहाँ से मिलती है, सीड्स होते हैं, किसी भी प्लांट के अंदर या किसी भी ट्री के सीड्स होते हैं। तो पीस जो मटर हम खाते हैं, जैसे ही विंटर्स आती हैं बहुत सारी मटर्स आती है ना, हम खाते हैं उन्हें। भुट्टा हम खाते हैं ना, आप लोगों ने भी खाया होगा, स्वीट कॉर्न खाया होगा, वो सब भी हमें कहाँ से मिलता है, प्लांट्स के थ्रू ही मिलता है। नेक्स्ट है ब्रोकली एंड कॉलीफ्लावर, ये भी क्या होते हैं, ये भी एक तरीके से फ्लावर्स होते हैं, इनको भी हम खाते हैं। तो हमने कितनी सारी वैरायटी खा ली ना, जैसे कि हमने प्लांट्स के कितने सारे डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स थे, तो हम वही खाते हैं। जैसे हम उसकी रूट्स भी खाते हैं, हम उनकी स्टेम्स भी खाते हैं, हम उनकी लीव्स भी खाते हैं, हम उनके फ्रूट्स भी खाते हैं, हम उनकी सीड्स भी खाते हैं और हम उनके फ्लावर्स भी खाते हैं, राइट। अब आगे देखते हैं क्या है इसके अंदर। सो नेक्स्ट जो है हमारा, अब ये आ जाता है we also get nuts from plants, okay. और हमें प्लांट से जो है नट्स भी मिलते हैं। Nuts are dry nuts with very hard shells. कुछ जो नट्स होते हैं ना वो ऐसे होते हैं जिनका जो शेल होता है ना, जो उनका खोल होता है एक तरीके से, जो शेल मीन्स क्या होता है, एक तरीके से उनका जो खोल होता है वो बहुत हार्ड होता है, यानी कि कठोर होता है, ठीक है। अब जैसे कि आलमंड्स हो गया, ग्राउंड नट हो गया, कैश्यू नट हो गया, ठीक है, हम ये सब कुछ खाते हैं ना, मूंगफली, बादाम, छुआरे, किशमिश, ये सब ड्राई फ्रूट्स होते हैं, इनको भी हम खाते हैं। और ये सब भी हमें कहाँ से मिलते हैं, we get all these from plants, ये सब भी हम प्लांट से ही हमें मिलते हैं, right. So we get spices from plants, we get spices, spices means क्या होता है, मसाले, फ्रॉम प्लांट्स। हमें जो है मसाले भी प्लांट से मिलते हैं, पौधों से। They add taste, colour and aroma. They add taste, वो हमारे जो खाना होता है, जो भी हम भोजन खाते हैं ना, टू फूड, हमारे फूड के अंदर, हमारे खाने के अंदर वो क्या करते हैं, वो टेस्ट ऐड करते हैं, कलर ऐड करते हैं एंड अरोमा, और अरोमा ऐड करते हैं। अरोमा मीन्स क्या होता है, प्लेजेंट स्मेल, यानी कि बहुत भीनी भीनी सी खुशबू ना जो आपको अच्छी लगती रहे, उसको बोलते हैं aroma, right. We can store them for a long time. We can, हम कर सकते हैं स्टोर देम, हम उनको स्टोर कर सकते हैं, यानी कि उनको रख सकते हैं अपने पास में फॉर अ लॉन्ग टाइम, हम उन्हें बहुत लंबे समय तक अपने पास रख सकते हैं।
Some common spices are cloves, pepper, cinnamon and cardamom. Some common spices, common मतलब जो आम बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं वो कौन कौन से हमारे स्पाइसेस होते हैं, मसाले होते हैं, वो होते हैं क्लोव्स, यानी कि क्लोव मीन्स क्या होता है, लौंग, पेपर यानी कि काली मिर्च, सिनेमन यानी कि हमारी सिनेमन मीन्स क्या होता है, दालचीनी, एंड कार्डमम, कार्डमम मीन्स होता है इलायची। जैसे कि इस वाली पिक्चर में हम देख पा रहे हैं ना, यहाँ पे ब्लैक पेपर है, क्लोव है, सिनेमन है और कार्डमम है, ये सब हमारे स्पाइसेस होते हैं जिनको हम अपना खाना बनाने में यूज़ करते हैं। आप अपनी मम्मी से जो है ना इनको एक बार देख सकते हैं, आपकी मम्मी के पास में किचन में बहुत सारी होंगी ना ये सब चीज़ें, तो आप इनकी आइडेंटिफाई भी कर सकते हैं, इनको पहचान सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे ना एक एक्टिविटी दी गई है, इसको आपको ज़रूर करना है। Name any three spices we use in garam masala. ऐसे तीन स्पाइसेस के नेम बताने हैं जिन्हें हम गरम मसाले में यूज़ करते हैं, राइट। तो आप उनके तीनों के नाम यहाँ पे बता सकते हैं। तो हम क्या क्या यूज़ कर सकते हैं गरम मसाले में? हम ब्लैक पेपर करते हैं, क्लॉव करते हैं, कार्डमम करते हैं, जीरा बोलते हैं ना जिसको, ठीक है। जीरा मीन्स क्या होता है आप लोगों को आई होप पता होगा। जीरा जो होता है, जीरे को भी हम यूज़ करते हैं, क्यूमिन सीड्स बोलते हैं उसको, ठीक है। क्यूमिन सीड्स को भी हम यूज़ करते हैं गरम मसाला बनाने में। तो आप अपनी मम्मी से पूछ सकते हैं। आगे थोड़ा सा और इसको देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये भी ना। So plants also give us tea. Plants होते हैं वो हमें साथ ही साथ क्या भी देते हैं, टी भी देते हैं, चाय जो सुबह सुबह मम्मी पापा पीते हैं ना वो भी देते हैं, कॉफ़ी भी देते हैं, शुगर भी देते हैं यानी कि चीनी, एंड कोकोआ भी देते हैं, राइट। कोकोआ यानी कि जो आप कोको पाउडर वगैरह चॉकलेट जिससे बनती है ना वो कोकोआ होता है, ठीक है। We get oil from plants, और हमें जो है ऑयल भी प्लांट से ही मिलता है। वी यूज इट, हम इसका उपयोग करते हैं फॉर कुकिंग, कुकिंग मीन्स खाना बनाने के लिए, ठीक है। एज कुकिंग एज मेडिसिन, और हम उसका यूज मेडिसिन के तौर पे भी करते हैं, यानी कि दवाइयों के तौर पे भी करते हैं। And for applying on hair and body, और उसे हम अप्लाई करते हैं यानी कि लगाते हैं हमारे हेयर में, यानी कि हमारे बालों में और हमारी बॉडी में भी हम उसका यूज़ करते हैं, उसको हम लगाते हैं। सो, कौन कौन से ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनसे हमें हम ऑयल बनाते हैं? जैसे कि कोकोनट ऑयल, आपको सबको पता होगा ना, कोकोनट का ऑयल बहुत ज़्यादा लगाया जाता है। जब बेबी छोटे छोटे होते हैं तो कोकोनट के ऑयल से उनकी मसाज की जाती है। ग्राउंड नट का ऑयल, ठीक है, मस्टर्ड ऑयल, इससे तो हमारे सबके घरों में सब्जियां बनती है ना, तो मस्टर्ड ऑयल का यूज़ करते हैं। सनफ्लावर का ऑयल, ओके। अभी देखिए ये वाली जो वीडियो है हमारी बहुत लंबी हो जाएगी, हाफ पार्ट इस चैप्टर का बचा हुआ है, वो मैं आपके साथ में बहुत जल्दी शेयर कर दूंगी। क्वेश्चन आंसर भी अगर आप चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, और चैप्टर कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.